नमस्कार, यूट्यूब के इस महत्वपूर्ण चैनल LAKSHANSH COACHING CLASSES पर आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा आप देख पा रहे हैं, यूजी फर्स्ट ईयर की परीक्षा देने के लिए प्राइवेट वाले छात्रों का भी रजिस्ट्रेशन जरूरी होगा, इंटरनल एग्ज़ाम भी उनका होगा। जी हाँ, प्राइवेट विद्यार्थियों के लिए काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है, चाहे रेगुलर वाले के लिए बोले चाहे प्राइवेट स्टूडेंट के लिए, तो जानेंगे इस अपडेट वीडियो में। लेकिन चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह लगातार अपडेट आपको चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं, पा-, प्राइवेट जो छात्र होंगे उन लोगों की प्रक्रिया जो होगी वो अगस्त में शुरू हो जाएगी, क्योंकि जुलाई में अभी जो है एडमिशन ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद प्राइवेट स्टूडेंट का यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप बात कर सकते हैं तो विश्वविद्यालय से संबंधित जितने भी कॉलेजेस हैं उसमें प्राइवेट छात्रों के लिए, चाहे बीए बीकॉम बीएससी आप करवा कर रहे हैं, तो फर्स्ट ईयर की परीक्षा में जब शामिल होंगे तो उन लोगों को रजिस्ट्रेशन कराना होगा। याद करिए, प्रैक्टिकल वालों को पहले रजिस्ट्रेशन कराना होता था, ठीक उसी प्रकार अब सभी को रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और बताना होगा कि कौन से कॉलेज से वो परीक्षा देंगे। और जैसे ही आवेदन प्रक्रिया प्रारंभ होगी और उसके बाद जो है, पहले से बताने जैसा सिस्टम नहीं था पहले, लेकिन अब जो है इस पर होगा कि प्राइवेट छात्रों की संख्या पर कितना असर पड़ेगा यह तो कहना कठिन है, लेकिन शिक्षाविदों का कहना है कि जो पिछले वर्षों की तरह स्वाध्यायी, अ, छात्रों की संख्या जो है वो कम हो सकती है, क्योंकि सेमेस्टर के तहत दो बार परीक्षा देनी होगी। एक ही बार पहले देना पड़ता था, अब दो बार परीक्षा होगा। परीक्षा के साथ साथ जो है आपको इंटरनल एग्जाम भी देना होगा। ठीक है, तो प्राइवेट छात्रों की पंजीयन की प्रक्रिया कब से स्टार्ट होगी? अगस्त में होगी। कितनी फीस देनी है यह तय नहीं हुआ है, अभी आगे और निर्देश आएगा, उसके बारे में अलग से वीडियो मिलेगा। वार्षिक परीक्षा में करीबन ढाई लाख लोग बैठते थे, लेकिन इस बार क्या होगा उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं आप तैंतीस प्रतिशत मासिक मार्क्स फेल रहे, फेल हो रहे थे आधे छात्र। वहीं यहाँ पर जो है आंतरिक मूल्यांकन के लिए तीस अंक निर्धारित किया गया है, तो इसको भी आप पढ़ सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गया होगा, या आप ध्यान रखिएगा प्राइवेट वाले विद्यार्थी, आपको अगस्त में एक वीडियो मिलेगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि कैसे कराना है रजिस्ट्रेशन, और उसके बाद आपको फीस वगैरह की जानकारी मिलेगी। साथ ही साथ इंटरनल एग्ज़ाम भी होगा। मैंने प्रवेश मार्गदर्शिका के साथ साथ जो साल भर का शेड्यूल है उसमें भी बताया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि इन्फॉर्मेशन सभी तक पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।